Bagpat में हिंदू संगठन के कार्यकर्ताओं ने पशु तस्कर को दौड़ा दौड़ा कर पीटा। जानकारी के अनुसार पशु तस्कर शामली से अवैध कटान के लिए इन पशुओं को बड़ौत के रास्ते Bagpat ले जा रहे थे कि तभी हिंदू संगठन के लोगों को इसकी जानकारी लग गई, जिसके बाद लोगों ने पशु तस्कर को छपरौली चुंगी के पास पकड़ लिया और जमकर पिटाई कर दी। वहीं मारपीट की सूचना मिलते ही पुलिस भी मौके पर पहुँची और किसी तरह पशु तस्कर की जान बचाई और उसे थाने ले गई।
हाँ, ये एक मुकदमा लिखा गया है पशु क्रूरता अधिनियम का थाना बड़ौत में और उसमें ये जानकारी में आया है कि पब्लिक ने उस गाड़ी को रोक लिया था। उस गाड़ी में ढेर सारे जानवर भरे हुए थे जो उसकी क्षमता से बहुत ज़्यादा थे। उस पर भीड़ ने रोका था। तुरंत पुलिस को सूचना हुई। पुलिस जा कर के वहाँ से गाड़ी ले आई, बरामद किया, उसमें जानवरों के इलाज कराया गया और कुछ इस तरह की बात आई कि भीड़ ने उस गाड़ी को रोका था तो उसमें जो लोग बैठे थे उनको घेर लिया था, उनके साथ हाथापाई कर रही थी। इस संबंध में छानबीन हो रही है। जो मुकदमा लिखा है उसी के तहत इन बिंदुओं पर भी जानकारी की जा रही है।
आपको बता दें कि Bagpat के रास्ते पशु तस्करी बढ़ती जा रही है। यही नहीं, इसको लेकर पहले भी कई बार हंगामा हो चुका है, लेकिन पुलिस इस अवैध पशु कटान को रोकने में नाकामयाब हो रही है। Punjab Kesari टीवी के लिए Bagpat से विवेक श्रीवास्तव की रिपोर्ट।